Hello guys, this is Mohit Airwa और आज का अपना टॉपिक है फंक्शंस ऑफ hypothalamus. देखिए, इसके पहले अपन ने थैलेमस के फंक्शन पढ़े थे, वो भी इजी थे बिल्कुल, अपने पॉइंट याद किए और पॉइंट में थोड़ा सा अपन ने डिटेल करके बता दिया, दो पेज मतलब भर गए थे अपन के, ठीक है। इसी तरह अपन को hypothalamus में देखने हैं, थोड़े बहुत फंक्शन बता दिए, उनको थोड़ा डिटेल में लिख दिया, बस उतना हो जाता है। इतना ही लिख के आना है अपन को, इससे ज़्यादा अपन मतलब सोचेंगे तो बहुत ज़्यादा पेज ही भर जाएंगे और टाइम भी सेव नहीं हो पाता है। देखिए टाइम बहुत कम रहता है यूनिवर्सिटी एग्जाम में लिखते टाइम, तो मैं जितना बता रहा हूँ अगर आप उतना लिख के आते हैं तो आराम से अपन को अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो अपन देखते हैं functions of hypothalamus. Regulates many vital function of body like endocrine functions. Endocrine function मतलब ये मास्टर मास्टर पिट्यूटरी ग्लैंड का मास्टर है, तो अगर ये पिट्यूटरी ग्लैंड को कंट्रोल कर रहा है और पिट्यूटरी ग्लैंड तो सबको कंट्रोल करती है, ठीक है। तो एंडोक्राइनल फंक्शन कंट्रोल कर रहा है, visceral functions, metabolic activities, hunger, thirst और स्लीप, बहुत सारे फंक्शन इसके अंडर कंट्रोल में होते हैं। तो सबसे पहले अपन देखते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड को किस तरह से कंट्रोल करता है। तो पिट्यूटरी के दोनों पार्ट होके एंटीरियर और पोस्टीरियर, दोनों तरह से हार्मोन निकलते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, secretion of posterior pituitary hormones, antidiuretic hormone and oxytocin are secreted by supraoptic and paraventricular nuclei of hypothalamus. तो आपको न्यूक्लियाई याद हो रहा है या ठीक है, वरना फिर आप सिर्फ हार्मोन का नाम याद कर सकते हैं, एंटी डायूरेटिक और ऑक्सीटोसिन, ठीक है। दो नाम याद कर लो, बाकी न्यूक्लियस का याद हो ठीक है, नहीं हो तो इतना मतलब आप लिख दोगे वो भी सफिशिएंट है, ठीक है। Control of anterior pituitary, control secretion of anterior pituitary gland by secreting releasing hormone and inhibitory hormone. तो ये रिलीजिंग हार्मोन भी सिक्रीट करता है और इनहिबिटरी भी करता है। तो किस टाइम पे किस तरह से वो किस तरह अपन का फीडबैक मैकेनिज्म पे डिपेंड करता है कि इनहिबिटरी कब रिलीज करना है और रिलीजिंग कब रिलीज करना है, ठीक है। तो जैसे कि ग्रोथ हार्मोन वाला होता है, ग्रोथ हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन, तो रिलीजिंग मतलब ग्रोथ हार्मोन को रिलीज करवाने वाला, growth hormone releasing polypeptide, growth hormone inhibiting, तो इनहिबिटिंग मतलब ये कम करवाएगा, सोमेटोस्टेटिन भी इसका दूसरा नाम होता है, तो ये कम करवा देता है ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन, जो फीडबैक से कंट्रोल होता है। अपन का थायरोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, तो क्या करता है, ये थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है ताकि थायराइड हार्मोन रिलीज हो पाए। गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन, तो गोनेडोट्रोपिन क्या करता है, गोनेड्स पे काम करेगा, वहाँ से सेक्स हार्मोन को रिलीज करवाएगा। तो जितने भी रिलीजिंग हार्मोन में क्या करवा रहे हैं, हार्मोन को रिलीज करवा रहे हैं, जितने भी इनहिबिटिंग हैं वो क्या करते हैं, इनहिबिशन करवाते हैं, और ये सब कंट्रोल होता है फीडबैक मैकेनिज्म, ठीक है। तो इस तरह से अपन का hypothalamus है वो एंटीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन को रेगुलेट करता है। अब अपन आते हैं regulation of autonomic nervous system. तो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को अगर hypothalamus कंट्रोल कर रहा है तो मतलब इससे रिलेटेड सभी फंक्शन जितने भी होते होंगे उनको भी कंट्रोल करता होगा। अब वो कैसे होता है, sympathetic division of autonomic nervous system is regulated by posterior and lateral nucleus of hypothalamus. ये न्यूक्लियस का ध्यान रखना, पोस्टीरियर और लेटरल से किसका रेगुलेशन हो रहा है, सिंपैथेटिक वाले का। और parasympathetic division of autonomic nervous system is controlled by anterior group of nucleus. तो पोस्टीरियर और लेटरल, पोस्टीरियर और लेटरल किससे कंट्रोल हो रहा है, पोस्टीरियर लेटरल वाला पार्ट किसको कंट्रोल कर रहा है, सिंपैथेटिक को, और जो अपन का एंटीरियर वाला पार्ट है वो उसको कर रहा है पैरासिम्पैथेटिक को, ठीक है। देखिए अपन को मैंने अभी बताया आपको कि ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के फंक्शन को कंट्रोल कर रहा है। तो ये वाला जो हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर का फंक्शन किसका, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का है, तो ये भी किसके अंडर कंट्रोल में, hypothalamus के। तो regulates heart rate by vasomotor centre in medulla oblongata. तो किस तरह से करेगा, मैंने अभी आपको बताया कि लेटरल और पोस्टीरियर वाला पार्ट किसको कर रहा है, सिंपैथेटिक, और सिंपैथेटिक क्या करता है, इंक्रीज करता है हार्ट रेट को। तो स्टिमुलेशन ऑफ पोस्टीरियर और lateral nuclei of hypothalamus increase heart rate and stimulation of anterior nuclei decrease. तो ये एंटीरियर न्यूक्लियाई किसको कर रहा, कौन किसको कर रहा था, पैरासिम्पैथेटिक वाले पार्ट को। पैरासिम्पैथेटिक क्या करता है, डिक्रीज करता है। तो बस अपन को इतना ही ध्यान रखना है। Regulation of temperature, hypothalamus sets the normal range of body temperature. तो मेनली जो अपन का टेम्परेचर रेगुलेशन पार्ट होता है वो क्या है, hypothalamus होता है, ठीक है। ये मेन रोल इसी का है। Hypothalamus has two centres which regulate the body temperature, एक हीट लॉस और एक हीट गेन। अब हीट लॉस और हीट गेन कब काम करते हैं, वो अलग अलग अपन का, जैसे मान लो ठंड हो गई तो उसमें क्या होता है, हीट गेन करना है, और गर्मी हो गई तो उसमें हीट लॉस करना है, तो ये अलग अलग टाइम पर काम करता है। प्रेजेंट इन एंटीरियर hypothalamus और पोस्टीरियर hypothalamus. तो ये बस पार्ट याद कर लेंगे, हीट लॉस सेंटर कहाँ पे होता है, एंटीरियर hypothalamus में होता है, और हीट गेन सेंटर कहाँ पे होता है, पोस्टीरियर hypothalamus में होता है। अब हीट गेन सेंटर तो अपन देख सकते हैं, हीट गेन सेंटर है मतलब पोस्टीरियर hypothalamus. तो पोस्टीरियर hypothalamus किससे रिलेटेड है अपन का, सिंपैथेटिक डिवीजन से, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जितनी एक्टिविटी बढ़ाएगा तो बहुत ज़्यादा सिंपैथेटिक डिवीजन इंक्रीज होता है, क्या है तो टेम्परेचर बढ़ाना है तो वो heat gain centre, heat loss centre मतलब टेम्परेचर कम करना है तो क्या है, एंटीरियर hypothalamus मतलब पैरासिम्पैथेटिक से रिलेटेड है। तो आपको समझ में आ रहा होगा न्यूक्लियस, ठीक है। फंक्शन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। Regulation of sleep and wakefulness, तो स्लीप और वेकफुलनेस तो वही होगा कि जो पोस्टीरियर hypothalamus है, ये आप इसका कनेक्शन अपन देख सकते हैं जो रेटिकुलर फॉर्मेशन उससे भी ये रिलेटेड होता है। तो मेन तो इसको देख लेते हैं स्लीप एंड वेकफुलनेस। इसमें क्या होता है, मेमोरी बॉडी होती है, मेमोरी बॉडी से भी इसका कनेक्शन होने की वजह से क्या होता है, ये वेकफुलनेस में काम आता है। तो mammillary body and posterior hypothalamus is consider wakefulness centre होता है। तो पोस्टीरियर hypothalamus में जो मेमोरी बॉडी है वो मेन इसका रोल निभाती है स्लीप एंड वेकफुलनेस। तो वेकफुल, एक तो वेकफुलनेस के लिए मैंने थैलेमस में बताया था रेटिकुलर फॉर्मेशन, तो उसका कनेक्शन भी जिस पार्ट से होता है वो भी वेकफुलनेस में हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेसिफिक दिया है मेमिलरी बॉडी, तो मेमिलरी बॉडी इसमें क्या होता है, स्लीप एंड वेकफुलनेस में हेल्प करती है। Regulation of sleep and emotional changes, sleep और इमोशनल चेंजेस, ये रिवार्ड और पनिशमेंट सेंटर, ये लिम्बिक सिस्टम से रिलेटेड है, तो रिवार्ड और पनिशमेंट सेंटर भी इसी के अंडर कंट्रोल में होते हैं, ठीक है। कोई भी अच्छा किया आपने, कोई काम किया तो उसमें क्या रिवार्ड मिलना है या पनिशमेंट कोई गलत किया, तो इस तरफ से ये हार्ट रेट इंक्रीज कर देगा जब कोई पनिशमेंट मिल रही होगी। तो ये सब चेंजेस कौन करवाता है, hypothalamus करवाता है, ठीक है। Regulation of sexual function, sexual function क्यों, क्योंकि ये भी लिम्बिक सिस्टम के साथ ही किया जाता है। Regulate sexual function by secreting gonadotropin releasing hormone, तो ये मैंने अभी बताया आपको कि एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज करवा देता है। क्यों करवा रहा है, क्योंकि अपन को लिम्बिक सिस्टम से ये इसका कनेक्शन होगा या कोई भी फीलिंग आई उस वजह से हार्मोन रिलीज होते हैं, ठीक है।
और सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो इसका है वो है सर्केडियन रिदम। सर्केडियन रिदम इस तरह से कंट्रोल करता है कि कोई भी सर, अपन का सर्कल चल रहा है, जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है तो कई साइकिल अपन की बॉडी में होते हैं, वो क्या होते हैं, hypothalamus ही रेगुलेट करता है। Suprachiasmatic nucleus of hypothalamus plays important role in setting biological clock. Biological clock मतलब कितने टाइम पे होना है, किस तरह से होना है, जैसे अपन का मेंस्ट्रुअल साइकिल का रहता है किस टाइम पे ओव्यूलेशन होना है, तो ये सब बायोलॉजिकल क्लॉक क्लॉक के अंडर में होता है, वो उसको कंट्रोल कौन करता है अपन का hypothalamus, ठीक है। तो किस तरह से जो सर्केडियन रिदम होती हैं वो भी इसी के कंट्रोल में रहती हैं। तो इस तरह से ये रहे अपन के hypothalamus के फंक्शन। और please like share and subscribe the channel, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास आपके पास ये वीडियो पहुंच पाए और आसानी से नोट्स प्रोवाइड हो पाए, आप यूनिवर्सिटी में अच्छा से अच्छा कर पाओ, ठीक है। Thank you guys.